Abhishek रियलिटी में भी ऐसा ही है, रियल लाइफ में भी ऐसा है। Abhishek ने बहुत अच्छे से खेला है। रोज सुबह के दो घंटे टाइम भी देता था, डांस भी सीखता था, तो वो एक उसमें एक जज्बा जुनून था कि अगर मैं बिग बॉस में जाऊंगा तो मुझे हर एक चीज़ से परफेक्ट होना होगा।
abhishek kumar इस वक्त बिग बॉस के घर में हैं और उन्हें ढेर सारा प्यार मिल रहा है ऑडियंस से। आ, उसी मुद्दे पर और उन abhishek kumar का एक और गाना भी आ रहा है, आपको abhishek kumar ट्रॉफी के साथ ज़रूर दिखेंगे, लेकिन उसके पहले एक ट्रीट दी है उन्होंने एक गाने के साथ। उन, उस गाने में उनकी जो को स्टार हैं riya gupta इस वक्त हमारे साथ हैं। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है रिया,
जी, thank you so much for being here.
कैसी हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोग कैसे हो? और Abhishek, एवेंजर्स, सारे लोग कैसे हो? <laughs>
Abhishek एवेंजर्स बहुत सही है और उन्हें ना, जैसे मैं इंट्रो, मैंने इंट्रो में भी बोला, ढेर सारा प्यार मिल रहा है लोगों से।
बहुत
स्पेशली जो वो स्लैप वाला इंसिडेंट हुआ था उसके बाद से लोगों का जो सपोर्ट है टुवर्ड्स Abhishek वो I think सौ गुना ज़्यादा बढ़ गया, एक गुना, दो गुना, दस गुना नहीं, सौ गुना ज़्यादा बढ़ गया।
हम्म, हाँ हाँ
तो how do you see that support जो लोग दे रहे हैं? जनरली ऐसा होता नहीं है, सारे लोगों को लोग सपोर्ट नहीं करते हैं, राइट?
हम्म हम्म।
कोई कोई एक होता है जिसे ऑडियंस सपोर्ट करती है and Abhishek is one of them.
Her season से कोई ना कोई एक इंडिविजुअल पर्सनालिटी जो जिसे दुनिया नहीं जानती थी और वो उभर के आता है और वो वही होता है जो रियल पर्सनालिटी होता है। हर सीज़न में आपने देखा होगा, लेकिन abhishek kumar उनमें से एक है जिसने खुद आके अपना पूरा पर्सनालिटी, हर एक चीज़ पूरा शो को दे दिया और उसने जनता का प्यार कमाया।
जी
उसने अपने आप को अपनी रियल साइड दिखाई है, तभी उससे जनता प्यार कर रही है।
एग्जैक्टली। और जैसे मैंने सुना आप पिछले इंटरव्यू में भी बोल रही थी कि Abhishek का जो रोमांटिक साइड है वो देखने मिलने वाला है लोगों को इस गाने में, करेक्ट?
हाँ जी जी।
तो how excited exciting this is going to be for the audience.
Audience would love it, but I think so वो लोग ज़्यादा खानजादी के लिए वेट कर रहे थे। दे वर लाइक कि यार हम निकले, हमें खानजादी के साथ वो, अ, अभिजादी वाला उनका हैशटैग चल रहा था। But don't you worry guys, वो एक, एक बार निकलेगा तो सारे काम करेगा, लेकिन तब तक आपको एवोकाडो में भी देख के बहुत मज़ा आएगा। उसकी जो रोमांटिक साइड है, जिस तरीके से वो लड़कियों को मनाता है, आपने आधा शो में भी देखा होगा, लेकिन गाने में भी you love his dance.
जी
मतलब he is a good dancer. वो मतलब शो में जाने से पहले उसने बहुत मतलब एक महीने डांस सीखा है पर्सनली। वो रोज जिम भी जाता था, अपने डांसर को, अपने कोरियोग्राफर को रोज सुबह के दो घंटे टाइम भी देता था, डांस भी सीखता था।
जी
तो वो एक उसमें एक जज्बा जुनून था कि अगर मैं बिग बॉस में जाऊंगा तो मुझे हर एक चीज़ से परफेक्ट होना होगा।
राइट ओके जी। अच्छा, abhishek kumar का जो गुस्सा है वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है I would say. आप उन्हें पर्सनली जानती हैं, हम एज अ प्रोफेशनल जानते हैं, जर्नलिस्ट हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं उनके, आप पर्सनली जानती हैं, आप बताइए abhishek kumar का जो रियल नेचर है वो क्या है?
हाँ।
यही रियल नेचर है। अभिषेक रियलिटी में भी ऐसा ही है, रियल लाइफ में भी ऐसा है। हम सेम एजेंसी से हैं, हमने देखा, हम बहुत बार मिलते, साथ में बैठते हैं, तो ही इज़ द वन. अगर उसे जो बात सही लगी या नहीं, उसके फेव-, मतलब उसके समझ में नहीं आ रही है, उसके साथ गलत हो रहा है, तो वो तुरंत बोल देगा कि नहीं आप मेरे साथ गलत करो, ये वो तुरंत मुद्दा उठा देगा, भले उसका वो स-, मतलब सामने वाला क्यों ना कितना ही क्लोज हो, उसे जो बात गलत लगती है वो गलत बोल ही देता है और वो झगड़ ही लेता है।
हम्म। बोल ही देगा।
मतलब कहो कि यार आप ये चीज़ें गलत कर रही हो, तो वो he is the person, he is the personality to speak on face.
राइट, राइट।
तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी होती है एक ह्यूमन बीइंग में।
हम्म, हम्म। अच्छा, इनिशियली एक मुद्दा जो बहुत ज़्यादा उठा बिग बॉस के घर में कि अभिषेक जो है वो लड़कियों की इज्जत नहीं करते, आपने ज़रूर देखा होगा, सुना होगा कहीं ना कहीं।
हम्म।
अ, क्या आपको लगता है कि अभिषेक ऐसे हैं जो लड़कियों की इज्जत नहीं करते?
बिल्कुल नहीं, उसे वैसे लोग ही नहीं मिले ना, उसे सारे कॉम्पिटिटर्स मिले, और कॉम्पिटिटर्स भी ऐसे मिले जो इस लेवल तक जाके पोक कर रहे हैं और इतने गंदे बातें कर रहे हैं, तो वो कोई भी भगवान तो है नहीं कि वो ऐसे ही माफ़ कर दे।
हम्म। एग्जैक्टली।
और रही बात रिस्पेक्ट की, तो ही इज़ द वन, मैं उसकी दोस्त हूँ, वो अपने दोस्त से भी तहजीब से बात करता है।
हम्म।
मैं खुद शौक थी कि यार वो तू करके बोलेगा ही नहीं, अच्छा रिया आप कैसे हो हमेशा।
आप ही बोलता है, हाँ।
तो एक वो इसका ये नेचर, इसका ये इतना प्यारा ब्यूटीफुल चीज़, ये उसकी तहजीब, उसकी ज़ुबान बहुत अच्छी लगती है मुझे।
हम्म। जी।
तो मैं कभी नहीं कह सकती कि यार वो डिसरिस्पेक्टफुल है, बिल्कुल। वो आप उससे मिलिए तो सही, दस मिनट कुछ एक दिन तो बिताइए, तब आपको पता चलेगा कि वो कितना कंफर्टेबल करवा देता है सामने वाले को।
जी। अच्छा, जो ट्रायंगल घर में था, अभी तो समर्थ घर से बाहर आ चुके हैं।
हाँ।
अ, समर्थ, ईशा एंड अभिषेक, इन तीनों का रिश्ता एक दूसरे से you know जुड़ा हुआ है। अ, अभिषेक ईशा के you know x हैं और समर्थ प्रेजेंट है, राइट? तो इस इन तीनों चीज़ों चीज़ों के बारे में, इन तीनों लोगों के बारे में, ये जो इनके रिश्ते हैं, आपको कितनी जानकारी थी या अभी भी है?
मुझे कोई जानकारी नहीं थी।
हम्म।
अ, अभिषेक ने पहले बताया था कि वो रिलेशनशिप में थे, अ, तो वो, वो ब्रेकअप फेज के बाद हमें मिला था।
हम्म।
ईशा के बारे में मुझे उतना ही पता था। समर्थ जब गया तो मैं उसको, मेरे को उसका फेस ना ऐसे रिनोन लग रहा था कि मैंने इसको कहीं तो देखा हुआ है, क्योंकि इसकी आंखें, उसके आई कलर ब्लैक नहीं है, मैंने कहीं तो देखा। फिर मैंने रिकॉल किया तो मैंने बोला यार मैंने इस बंदे के साथ तो काम किया है, मैंने अ, अ, एक सीरियल में ये मेरा वन डे के लिए मतलब पार्टनर बना था, तब मुझे इमली इमली या, या तो उसमें, अ, मतलब पता चला, तब मैं उससे पर्सनली मिली ही नहीं थी।
कौन सा सीरियल था प्लीज वो बताइए। ओ या या I know I know या।
वो सेट पर आया, हम, अ, रोल कैमरा शूट करके वो चले गए, उसका थोड़े देर का ही शिफ्ट था और मेरा मतलब पूरे दिन का था, तो वो वन डे का ही उसका शूट था, तो मैं उससे एक ही दिन मिली रहूंगी। तो तब, तब मुझे पता, अच्छा समर्थ है ईशा का बॉयफ्रेंड, ओ भाई गॉड, तब पता चला था मुझे।
<laughs>
तो क्या लगा था उस टाइम जब पता चला, पहला रिएक्शन क्या था?
क्योंकि वो शो में भागा ही था, शो में मेरा बॉयफ्रेंड बना था और वो मेरे गहने चुरा के भाग गया था।
अच्छा।
मैंने बोला, भाई ये तो रियल <laughs> मैं बस वेट कर रही हूँ कि भैया रियलिटी में कब कैसा होता है। फिर तब मैं, तब तो मैंने उससे बातचीत करी ही नहीं थी, वो बिट्रेयल वाला शो था तो शो का तो अलग बात थी, लेकिन रियल साइड में पता चला, I am waiting to see his real side.
हाँ। हम्म। हम्म।
तो मैंने देखा कि यार एंटरटेनिंग तुम बहुत अच्छे हो, सारी चीज़ें तुम में बहुत अच्छी खूबी है कि तुम लोगों को हंसा दो, लोगों के चेहरे पर स्माइल ले आओ, बट ये गंद जो आपने फैला के रखा है, ये जो डर्टी गेम है ना, वो एक चीज़ गंदी है।
जी। डर्टी गेम, हाँ।
और वो खुद कहीं ना कहीं इस टाइम पर भी रियलाइज़ करता होगा कि यार वो बाहर, बाहर निकल गया, और जब उसे जनता को फेस करना होगा, उस कमेंट्स पढ़ रहा होगा, सोशल मीडिया पे जा रहा होगा, तब उसे रियलाइज़ हो रहा, रियलाइजेशन हो रहा होगा कि उसने क्या नहीं गलत कर दिया।
जी। जी। जी।
एक रिलेशनशिप, एक ट्रायंगल में आप फंसे रहो तो हो ही जाता है।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट। जी। अच्छा, ईशा ने अ, एक इल्ज़ाम अ, abhishek पर लगाया कि उन्होंने ईशा को मारा है, कई बार मारा है, एक बार नहीं कई बार मारा है, उनका गुस्सा काफ़ी ज़्यादा हो जाता था कभी-कभी, इसीलिए शायद उनका ब्रेकअप भी हुआ है।
हम्म। हाँ।
तो आपको इस बारे में जानकारी थी या, या ईशा जो बोल रही हैं वो पूरी तरह से बेबुनियाद है?
जी, बे-, बेबुनियाद ही लग रहा है मुझे, बिकॉज मुझे नहीं लगता कभी इसने हाथ वाथ उठाया होगा।
हम्म।
इस टाइप का लड़का बिल्कुल है ही नहीं। और अगर ये लोग कह भी रहे हाथ उठाया, तो जब आप रिलेशनशिप में रहो तो आप एक दूसरे को हो जाते हो। तो अगर यहाँ से हुआ, और ईशा और abhishek ने ये भी कहा है कि ईशा बेटा आपने नहीं सम-, सामने से मारा, आपने मुझे मार दिया था, मेरा ओठ फट गया था, यहाँ से खून, मतलब ये सारी चीज़ें उन्होंने स्टार्टिंग में ही डे वन पर ही ग्रैंड प्रीमियर पे बोल दी थी।
हम्म। हम्म। या, या, या।
तो आप रिलेशनशिप में हो तो आपको तभी चीज़ें नहीं गलत लगी, आप इतने एक साल भी ब्रेकअप के बाद थे ना, अलग थे, तो आपको शो में आके ये सारी चीज़ें क्यों बतानी थी, नहीं बोलनी चाहिए थी।
नहीं बोले। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट।
आप if, if you were okay back then, then you should not bring this problem in the house.
Now, या, करेक्ट। लेकिन जिस तरीके से अभी कुछ दिन पहले की हम बात करें, आई थिंक एक या दो हफ्ते हुए हैं, आ, जिस तरीके से पोकिंग कर रहे थे अभी, आ, ईशा और samarth abhishek के ऊपर, और samarth को उसका आई थिंक हर्जाना मिल भी गया।
हाँ। हम्म। जी, मिल गया, निकल चुका।
<laughs> What do you have to से, वो जो पूरा इंसिडेंट हुआ, आप उस पर क्या कहेंगे?
जी, उसके वजह से तो खैर उसने फिर जनता को लूज ही कर दिया। आई डोंट थिंक सो कि वो उसकी इतनी ग-, डर्टी गेम देखने के बाद लोग, जितना उसके लोग होंगे उसने प्यार दिखाया होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता उसने वहाँ पर एक आधी ऑडियंस को गवा बैठा।
जी। जी। जी।
और रही दूसरी बात, तो वो टास्क की बात, वो ईशा पर ही बोल रहा था कि अगर आपने इम्यूनिटी मुझे दी होती तो आज दिन घर में रहता।
हाँ, हाँ, राइट, राइट।
तो उसे इतना स-, उन दोनों कपल्स का ध्यान ही पोकिंग पे चला गया, गेम पे क्या रहेगा। मैंने कहा ना शुरुआत से लेके अब तक वो लोग abhishek पर ही ध्यान लगाए। थोड़ा सा आप लोग अगर गेम पर ध्यान देते, ज-, इतना दिमाग दौड़ा रहे थे कि कैसे पोक किया जाए, कैसे कौन कौन सी बातें, मैं ब-, फॉल्स एलिगेशन कौन से, इतना ध्यान आप लोग गेम में लगा रहे होते तो आपका samarth आपके साथ होता आज दिन शो पर।
हाँ, राइट, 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 राइट। ये मैं आपसे पूछने वाला था यही कि ईशा और samarth का जो गेम था, आ, मुझे ऐसा लगता है और आई थिंक ऑडियंस को भी ऐसा लगता है कि इनका जो गेम था totally I think more than 95% abhishek पर ही डिपेंड था।
It was for Abhishek only.
मतलब इनका कुछ मतलब अगर आप इंडिविजुअली बुलाए गए थे ना आपको, तो आप डे वन पर भी जब भी एंट्री हुई थी आपकी, आप तब भी, तब भी अब- abhishek का टॉपिक निकाला, कुछ इंसिडेंट, कुछ फाइट, अरे abhishek ऐसे, अरे पता है मेरे टाइम पे भी ऐसे क्यों कर रहे हो आप, घर में हो, फ्रेश स्टार्ट करो ना।
Right, what do you have to say?
आपको एक अगर प्लेटफॉर्म मिला उसकी आप रिस्पेक्ट करते तो इतना डर्टी गेम ना बनाते आप लोग।
हम्म। अच्छा, अभी रिसेंट एपिसोड की मैं बात करूँ तो टॉर्चर वाला जो टास्क हुआ, आप देख, आपने देखा होगा मिर्ची वाला, अ, जिस तरीके से abhishek ने पूरी तरह से उस टास्क को कॉन्कर किया, उस वजह से भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत मिल रही है।
हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म हम्म, जी बिल्कुल।
तो उस पूरे टास्क के बारे में आप क्या कहेंगी? ईशा ने लास्ट में हमने देखा ईशा ने पानी वानी भी you know थोड़ी हेल्प भी कर दी, इसकी वजह से ईशा को भी थोड़ी सिंपैथी मिल रही है लोगों से।
पानी, हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म, हम्म, जी बिल्कुल, मुझे तो लगता है सिंपैथी के लिए ही किया है, because एक दिन पहले ही आप उसके अगेंस्ट जाके बोल रहे थे कि यार abhishek के वजह से निकला है samarth, ऐसे स- मतलब वो इमोशनल हो गई थी, तो यही सारी चीज़ें कमेंट्स पास कर रही थी।
हाँ। हाँ।
तो द वेरी नेक्स्ट डे जब टास्क हुआ तब आपको उसके साइड नहीं, आपने ह्यूमैनिटी दिखाई, मुझे अच्छा भी लगा ईशा आपने अ, abhishek के उससे मिर्ची हटाया, पानी डाला, पानी डालने के बाद सर्फ एक्सेल कौन डालता है बताओ? <laughs> मतलब मिर्ची हटा रहे हो, हाँ ठीक है, एक ये कैमरा पार्ट लेने के लिए ये वाला नहीं दिखाएंगे, ये वाला दिखा देंगे, ये ऐसा नहीं होता। आपने जो जो किया वो सब दिखाया गया, तो आपने टॉर्चर तो किया है, ये बात मानो आप कि जिस हद तक आपने टॉर्चर किया है।
हम्म।
और abhishek ने बहुत अच्छे से खेला यार, खतरों का खिलाड़ी बन गया। और बिग बॉस भी चाहते थे आप द टास्क कुमार, जानते हैं लोग जिसके लिए कि इसको टास्क करना बहुत पसंद है, वो दिन इसी दिन का वेट कर रहा था एंड बहुत अच्छा लगा उसको इतना सपोर्टिंगली खेलते हुए देखते।
टास्क जी। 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 आ, बिग बॉस के घर में, bigg boss 17 के घर में दो कपल गए थे, एक कपल बाहर हो चुका है, लेकिन एक कपल, अ, अभी भी झगड़े कर रहा है, लड़ाइयाँ कर रहा है।
हाँ जी। हाँ।
अ, बीच में ऐसी बातें भी हो रही थी कि डिवोर्स हो जाएगा, ये हो जाएगा, मैं आपसे डिवोर्स ले लूँगी।
हम्म हम्म
अ, काफ़ी सारे इल्ज़ाम लगाए, अगर मैं इल्ज़ाम गिनाऊंगा तो काफ़ी टाइम हो जाएगा।
हम्म हम्म, जी।
अ, what do you have to say? कहीं ना कहीं वो अपने रिश्ते बिगाड़ रहे हैं। अ, आपको लगता है कि ये रिश्ता जब बिग बॉस के बाद भी चलेगा? क्योंकि जिस तरीके से एक दूसरे के ऊपर you know fire करे जा रहे करे जा रहे हैं, तो आपको लगता है ये रिश्ता बाहर चलने वाला है?
देख के तो बिल्कुल नहीं लग रहा कि बिल्कुल ये च- चलेगा।
हम्म।
और वो जब बाहर आके ankita जी अपने सासू मॉम का जब वो सारी चीज़ें देखेंगे, I don't know how will she face और क्या रिएक्शन होगा, और वो उन दोनों कपल्स पे बहुत भारी पड़ने वाला है।
हाँ।
बट I hope that कि वो बाहर निकल के ये सारी चीज़ें ना हो, डाइवोर्स वाइवोर्स ये उस हद तक पहुंचेगी ना। रिश्ते बने ही है, कितने ही साल बचे यार, जितने जिन, जितने दिन हो ज़िंदगी में उसको अच्छे खेलते हंसते गुजारो।
हम्म, हम्म। लेकिन हमने देखा था कि विकी ने भी एक बार, अ, ankita को मारने का ट्राई किया था, ऐसे करके कुछ तो किया था उन्होंने, अ, और ankita जी ने चप्पल फेंक कर मारी थी उन्हें।
हम्म हम्म हम्म।
तो आपको नहीं लगता ये चीज़ें कुछ ज़्यादा हो जाती है नेशनल टेलीविज़न पर?
जी जी बिल्कुल ज़्यादा हो जाती है, लेकिन मैंने ये देखा है ankita जी ही एक वो हैं जो हमेशा रिश्ते संभालने के लिए वो- बचाए रखने के लिए वो सामने से वो करती है, इसलिए उन्होंने उतना बड़ा टॉपिक उन्होंने कवर कर दिया। अरे हाथ कहाँ उठा, कंबल था वो तो, वो तो हम ब्लैंकेट वो करने जा रहे थे, वो तो बेड से उठने जा रहा था, ये सारी चीज़ें वो एज अ वाइफ भी उन्होंने वहाँ पर एक अच्छा रोल प्ले किया कि अपने हस्बैंड की चीज़ों को छुपाया, लेकिन नेशनल टेलीविज़न पे एक बार चीज़ें खुल जाती है then we can't stop public to demean you.
हम्म। जी। अच्छा, मुनव्वर और आयशा का काफ़ी सारी चीज़ें चल रही है, आ, मुझे अभी तक चीज़ें समझ में नहीं आ रही है।
हाँ।
I am sure कि ऑडियंस को भी उतनी चीज़ें समझ में नहीं आ रही है, लेकिन आ, मुनव्वर पर जो टैग लगाया जा रहा है, वुमनाइज़र का टैग लगाया जा रहा है, आ, क्योंकि उनकी इमेज जो पर्सनली जहाँ तक हम जानते हैं उनकी, उनकी इमेज बहुत अच्छी थी और बिग बॉस की वजह से थोड़ी सी, थोड़ी सी जो उनकी इमेज है थोड़ी ख़राब होती नज़र आ रही है।
हाँ। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म, हम्म। क्या ही कहे मुनावर जी, आप मतलब वो नहीं इतना उन्होंने इतने अच्छे से फेस किया। उनकी एक ये थी कि वो शायद वो अंदर से उतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होंगे कि वो इतना ले पाए, इसलिए वो उस जोन में चले जाते थे, दो दो दिन तक कुछ खाते पीते नहीं थे। लेकिन उन्हें सबने समझाया, सलमान सर ने भी समझाया कि अगर आप उसको उतने स्पोर्टिंगली, हाँ किया है तो किया, उसने एक्सेप्ट किया, ठीक है तो, लेकिन आप उस शेल में मत चले जाओ ना बार बार कि उससे बाहर ही ना निकल पाओ, उससे आपको गे-, गेम पे इफेक्ट हो।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें कुछ हद तक नहीं सही है।
हम्म।
उसका गेम थोड़ा वीक हो गया आयशा के आने के बाद।
जी। अभी, अ, उन्होंने अभिषेक के साथ ही कॉन्वर्सेशन में एक चीज़ कही है कि आयशा और, अ, अंजलि अरोड़ा के साथ ही था, पांच जन जो, अ, आयशा पांच जन बोल रही हैं, वैसा पांच जन कुछ नहीं था, तो what do you have to say on that?
हम्म। हाँ। हाँ, हाँ। That's like wrong. अब उनके लिए अब वो क्या ही बोले, उन्होंने जितना छुपाना चाहा वो सबसे पहले तो वो एक ही का नाम ले रहे थे, फिर जैसे ही आयशा आई फिर पता चले कि हम तीन हैं, फिर तीन के बाद पाँच हो गए, ऐसी सारी चीज़ें हो गई। तो that's, uh, his personal life, we can't comment on that. But इसको पब्लिक डोमेन में लाना इट्स नॉट गुड. बहुत लोग, पूरी जनता, पूरा इंडिया देख रहा है, तो एक इम्पैक्ट एक वो चला ही जाता है, तो यहाँ से इंसान फिर एक रिस्पेक्ट खो देता है सामने वाले की, कि जितने लोग प्रेस करते होंगे मुनावर की शायरी इतनी अच्छी है, वो इतने अच्छे स्टैंड अप कॉमेडियन हैं, तो इन चीज़ों की वजह से थोड़ा सा वो हो जाता है।
हम्म। जी जी। क्या लगता है अभिषेक, अ, जो ट्रॉफी है वो लिफ्ट कर पाएंगे? क्योंकि उनका कॉन्फिडेंस, वो मुझे मिले थे तो काफ़ी उन्होंने बोला था कि भैया मैं जा रहा हूँ, जीत के आऊँगा।
बिल्कुल। जी बिल्कुल, अ, मुझे भी जाने से पहले जब हमारी रिहर्सल्स हो रही थी तब अ, एक क्लिप भी मैंने लिया है कि देखना पंजाब, अ, पंजाब का मुंडा है ये, पंजाब से इतना ढेर सारा प्यार मिल रहा है।
हम्म।
अब तो पंजाब से मिल ही रहा था तब, लेकिन अब पूरे इंडिया से मिल रहा है, तो मुझे ही बिग बॉस की ट्रॉफी लानी है and I want him to win यार, because he is the one जिसने शो को हर एक चीज़ दिया है, चाहे mentally, emotionally, with in the task या फिर मुद्दे उठाना हो, हर एक चीज़ वो पावर पैकेज धमाका यार जो बिग बॉस के कंटेस्टेंट में होना चाहिए वो उसमें है।
जी।
तो मुझे लगता है कि he is the deserving winner.
हम्म, ओके। आ, क्या लगता है अगर अभिषेक, इफ भगवान ना करे ऐसा हो कि अगर अभिषेक नहीं जीतते हैं, आ, तो कौन हो, कौन जीत सकता है?
हाँ। तब मुनावर, हम्म, मुनावर बिकॉज उनकी फैन बेस बहुत अच्छी है, तो उनके लिए और ankita जी के बीच में हो सकता है टाई।
हम्म? हम्म।
चलिए, लास्टली हमें जाते जाते ये बताइए कि अपार्ट फ्रॉम द सॉन्ग आपकी तरफ से क्या कुछ अपकमिंग प्रोजेक्ट्स आने वाला है? क्या आप और अभिषेक एक शो में नजर आने वाले हैं? क्या ये ऐसा हो सकता है, पॉसिबिलिटी है?
नहीं नहीं, हो सकता है, मैं तो पूरी कोशिश करूंगी और उसे भी मैं चाहती हूँ उसे वो शो तो करे ही, लेकिन मैं उसे बड़े पर्दे पे देखूँ, in a movie and on something.
oh.
और मैं भी चाहूँगी कि मैं उसके साथ शो करूँ and will kill it together when two best friends meet, it's power package.
hmm. Karan sir, Karan sir जब ये आए थे तो उन्होंने हक भी किया था, आई थिंक सो उन्हें धर्मा फिल्म मिल जाए।
<laughs> जी जी।
<laughs> है ना?
<laughs> पहले वाले एपिसोड में नहीं लगा था जब पहली बार करण सर आए थे, तब तो ऐसे निष्कासित लग रहा था, लेकिन अब की बार ऐसे लग रहा है क्योंकि यही तो कमाया यार अभिषेक ने, जनता का प्यार, सबका, सब लोग देख रहे।
हाँ, लगा था। या
जो शुरुआत के दिनों में सबको लगता था कि अभिषेक गलत कर रहा है यार, कितना एग्रेसिव है, कितना चिल्लाता है, आज दिन उसके एंगर इश्यूज का रियलिटी पता चली कि इतना एंगर हुआ, हुआ, हुआ क्यों, उस हद तक पहुंचा कि उसके पीछे का राज क्या है। तो लोगों को दिखा, ऑडियंस को दिखा, सबको दिखा, तो एवरीवन इज एक्सेप्टिंग हिम, उसका रियल साइड.
या हम्म, चलिए Riya, thank you so much for talking to us, it was lovely talking to you.
Thank you,
All the very best for whatever you do.
thank you so much.
Thank you so much.